Hello everyone, this is Rupali and welcome back to my channel. तो ctet 2020 online batch के अंदर आपका स्वागत है। हमारा है आज का टॉपिक Math Pedagogy से, क्योंकि इसके अंदर हम सारे ही सब्जेक्ट के पेडागॉजी कवर करने वाले हैं। तो ये है हमारा आज का डे सिक्स। तो इसके अंदर हमारा क्या होगा, मैथ्स का टॉपिक कवर करने वाले हैं और Math Pedagogy के अंदर टॉपिक है हमारा place of mathematics in curriculum. तो अब Mathematics की क्या प्लेस है curriculum के अंदर वो हम जानने वाले हैं। तो हम देख लेते हैं इसके अंदर कि हम इस lesson के अंदर क्या डिस्कस करने वाले हैं आज। तो इससे पहले अगर आपने हमारी प्रीवियस वीडियोस नहीं देखी हैं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर उन्हें आप चेक कर सकते हैं। हर एक सब्जेक्ट पे हमारी आपको वीडियोस मिल रही हैं और बहुत ही अच्छे से डिटेल में आपको आपका जो सब्जेक्ट है वो कवर कराया जा रहा है। तो हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं आज curriculum के बारे में। नेक्स्ट हम देखेंगे कि why mathematics is kept in curriculum, कि Mathematics को curriculum के अंदर क्यों रखा गया है। नेक्स्ट हम देखेंगे place of mathematics in curriculum, कि अब curriculum के अंदर Mathematics की क्या जगह है। Next importance of mathematics in curriculum, अब स्कूल curriculum के अंदर Mathematics सब्जेक्ट की क्या इंपॉर्टेंस है वो भी हम पढ़ने वाले हैं। और लास्ट में देखेंगे हम कोठारी कमीशन व्यू पॉइंट, क्योंकि इस टॉपिक के रिगार्डिंग कोठारी कमीशन ने अपनी क्या रिकमेंडेशंस दी थी वो भी हम डिटेल के अंदर देखने वाले हैं। तो आइए हम इस टॉपिक को फिर स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट हम देखेंगे curriculum. अब curriculum क्या है, हमारी जो पाठ्यचर्या होती है उसको हम कैसे बोल सकते हैं और कैसे डिराइव हुआ है ये वर्ड curriculum. तो जो curriculum का वर्ड है वो डिराइव हुआ है लैटिन वर्ड से। इस लैटिन वर्ड को हमने curriculum में को क्या बोला है, करिसरे इसको बोला है कि इसका मतलब होता है रन, किसी चीज़ को रन कराना। It means कि अब curriculum जो है वो एक आपको पाथ, एक आपको एक रास्ता दिखाता है जिस पे चलकर बच्चे अपने क्या करते हैं, गोल्स को रीच करते हैं, अचीव करते हैं, अपने गोल तक पहुंचते हैं। तो curriculum क्या है हमारा, एक पाथ दिखाता है जिससे बच्चे उस पर चलकर, उस रास्ते पे चलकर अपने ही गोल को अचीव करते हैं, वो होता है हमारा curriculum. नेक्स्ट हम देखते हैं इसके आगे कि why mathematics is kept in curriculum, कि अब Mathematics को curriculum के अंदर क्यों रखा गया है। पहले हम देखते हैं कि जो Mathematics है एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कि काफ़ी और दूसरे सब्जेक्ट से भी मिलकर जुड़ा हुआ है और क्या है ये हमारी सबसे ज़्यादा ये क्या करता है, डेली लाइफ के अंदर बहुत ही यूज्ड आता है। इसका एग्जाम्पल देखते हैं हम कि डेली लाइफ में कैसे आता है कि अगर बच्चे अगर बच्चे आगे नहीं पढ़े हैं या फिर पढ़े लिखे नहीं हैं तो भी उन्हें Mathematics आनी होनी चाहिए, क्योंकि उन्हें कोई बिज़नेस करना है या कोई भी काम करना है तो उसके अंदर Mathematics जो होता है बहुत ही इम्पॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो हम देखते हैं इसका फर्स्ट पॉइंट कि क्यों रखा गया है Mathematics को अब curriculum के अंदर, to develop their intellectual powers and discipline. क्या करता है Mathematics? ये डेवलप करता है इंटेलेक्चुअल पावर्स और डिसिप्लिन को। अब कैसे कि इंटेलेक्चुअल पावर्स हमारी किससे रिलेटेड होती हैं? कॉग्निटिव से। किससे रिलेटेड होती हैं? कॉग्निटिव से। अब कॉग्निटिव हमने बहुत बार पढ़ा है ये टर्म कि कॉग्निटिव क्या होता है। अब कॉग्निटिव का जो विकास कराना, मतलब कि जो हमारा ब्रेन है, ब्रेन को ही बोला गया है इंटेलेक्चुअल पावर्स जो होती हैं, क्योंकि Mathematics जो एक रीजनिंग सब्जेक्ट है जो कि इंटेलेक्चुअल पावर से बना हुआ है और हमारी जो समझने की शक्ति होती है वो हमारे ब्रेन से ही वर्क करती है। तो सबसे पहले Mathematics क्या डेवलप करता है? इंटेलेक्चुअल पावर्स डेवलप करता है स्टूडेंट्स की। नेक्स्ट देखते हैं to enable to make use of learning in Mathematics in their daily life. अब Mathematics क्यों रखा गया है curriculum के अंदर? जिससे कि जो बच्चे हैं अपनी डेली लाइफ की जो Mathematics होती है वो लर्न कर सकें, उसका यूज़ कर सकें। तो ये होता है हमारा, ये भी सेकंड पॉइंट है। थर्ड देखते हैं to help students in receiving social and moral virtues. अब इसको एग्जाम्पल समझते हैं हम कि अगर एक किसी भी स्टूडेंट को या किसी भी पर्सन को अपना कोई एक बिज़नेस करना है तो उसको बिज़नेस के लिए क्या आने चाहिए, अब कस्टमर से डील कैसे करना है, उनसे बातें कैसी करनी है, और ये होता है हमारा सोशल और मॉरल वर्च्यूज़ को ही इफ़ेक्ट करता है, रिफ्लेक्ट करता है आपके। तो अगर आपकी जो भी, अगर आप वे ऑफ टॉकिंग, अगर डीलिंग का जो तरीका है आपका कस्टमर से वो बहुत अच्छा है, तो तभी आपका जो कस्टमर है आपसे स्टॉक आपका ख़रीदेगा। तो ये हेल्प करता है स्टूडेंट को रिसीव करने में क्या, सोशल और मॉरल वर्च्यूज़ को। नेक्स्ट देखते हैं to help in the study of other subjects and future learning in Mathematics. अब Mathematics क्या करता है यहाँ पर कि क्योंकि अभी हमने पढ़ा था कि जो Mathematics है ये दूसरे सब्जेक्ट के साथ जुड़ा हुआ होता है, तो हमें दूसरे सब्जेक्ट के साथ भी उनको समझने में भी हेल्प करता है। खाली इसके अंदर सिर्फ हम प्लस माइनस या फिर कैलकुलेशंस नहीं होती हैं, बहुत सारे प्रिंसिपल्स, लॉज हमारे ये फॉर्मूलाज गिवन होते हैं। जैसे ही सेम हमारे हम देखें तो ये किससे हम कंपेयर कर सकते हैं इस सब्जेक्ट को, साइंस से, क्योंकि साइंस भी एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसके अंदर क्या होता है, लॉज होते हैं कि वो जो भी हमारी प्रिंसिपल है वो कैसे डेवलप हुआ है, कोई लॉ है तो वो कैसे डेवलप किया है कि उसकी पूरी ही उसके अंदर जो गिवन होती हैं प्रिस्क्रिप्शंस गिवन होती हैं पूरे डिटेल के अंदर। तो ऐसे ही Mathematics भी है कि अगर कोई भी कोई चीज़ डेवलप हुई है, कोई एक फार्मूला भी डेवलप हुआ है तो उसको कैसे ओरिजिनेट किया गया है वो सब भी उसके अंदर गिवन होता है। तो ये हमारी दूसरे सब्जेक्ट के फ्यूचर लर्निंग में भी हेल्प करती है। To give the insight to recognise relationship between different branches and topics of Mathematics. अब Mathematics क्या होता है, ये हमारे एक रिलेशनशिप रिकॉग्नाइज करती है, मतलब बना देती है एक रिलेशनशिप दूसरे ब्रांचेस के साथ। अब Mathematics का भी हमने पढ़ा, सिर्फ सिर्फ कैलकुलेशंस नहीं होती हैं, उसके अंदर काफ़ी ब्रांचेस होती हैं, काफ़ी ही टॉपिक्स होती हैं, तो हर एक टॉपिक के बीच में एक लिंक क्रिएट करता है हमारा और रिलेशन को डेवलप करता है।
नेक्स्ट देखते हैं हम इसके अंदर कि to meet different interest, to develop their aesthetic abilities and to help them in their power of utilization of their leisure time. अब यहाँ पे क्या करा है कि ये Mathematics जो है ये एक इंटरेस्ट को बिल्डअप करता है स्टूडेंट्स के अंदर, उनके जो एस्थेटिक एबिलिटीज़ होती हैं काम को करने की एक क्रिएटिव एबिलिटी होती है उनको क्रिएट करता है, डेवलप करता है और उनको हेल्प करता है कि उनकी जो भी पावर है, उनका जो लेजर टाइम है, खाली फ्री टाइम है, उसको यूटिलाइज़ करे। नेक्स्ट एंड लास्ट पॉइंट है इसका, to help them in becoming self dependent for mastering new topics and problems of Mathematics. अब Mathematics क्या करता है, एक तो हेल्प करता है, काफ़ी ही तरीक़ों में हेल्प करता है हमारे Mathematics. तो उसके अंदर उन्होंने क्या बोला है कि स्टूडेंट्स को वो क्या बनाता है, सेल्फ डिपेंडेंट बनाता है, और कि जिससे कि वो जो नए टॉपिक्स हैं उसमें वो खुद से खुद अपना आप ही मास्टर हो सकें और जो भी प्रॉब्लम्स हैं उनको सॉल्व कर सकें Mathematics के थ्रू। क्योंकि एक Mathematics ये जो एक रीजनिंग का सब्जेक्ट है, इसके अंदर हमें रीज़न, हमें प्रूफ करना होता है हर एक चीज़ को कि ये चीज़ कैसे डिराइव की गई है, ये चीज़ कैसे निकाली है। तो एक सॉल्यूशन का भी, एक जो हम एक क्वेश्चन का सॉल्यूशन निकालते हैं तो उसका भी हमें पता होना चाहिए कि पूरा इसका कैसे ही उनको प्रूफ देते हैं हम कि कैसे डिराइव हुआ है ये फॉर्मूला। तो हर एक चीज़ को एक तो मास्टर करता है उसके अंदर और हर एक प्रॉब्लम्स को सॉल्व करता है Mathematics. अगर आपको जो रीजनिंग एबिलिटी है वो यूज़ करना आ गई है तो आपके जो भी फ्यूचर में प्रॉब्लम्स होंगी आप उस तरीके से आप हेल्प होगी आपकी कि आपको कैसे सॉल्व करनी है। क्योंकि जो एक इंटेलेक्चुअल एबिलिटी होती है सॉल्यूशंस को सोचना, वो डेवलप करना, तो ये Mathematics ही ऐसा सब्जेक्ट है जो हेल्प करता है स्टूडेंट्स को इंटेलेक्चुअल एबिलिटीज़ को डेवलप करने में। नेक्स्ट टॉपिक देखते हैं हम, importance of Mathematics in school curriculum. अब Mathematics के क्या इंपॉर्टेंस है एक स्कूल curriculum के अंदर, क्योंकि स्कूल में हर एक सब्जेक्ट का करिकु-, curriculum के अंदर हर एक सब्जेक्ट होता है और पूरे डिटेल के अंदर बताया जाता है कि कौन सा टॉपिक कैसे ही पढ़ना है, कैसे पढ़ाना है, कब पढ़ाना है। तो इसके अंदर क्या है, आप उसकी इम्पोर्टेंस हम देखते हैं। तो क्या है इसके अंदर, डिसीजन मेकिंग। अब हर एक बच्चे को हेल्प करता है डिसीजन मेकिंग के अंदर कि इसका सॉल्यूशन है हमें कैसे निकालना है। अभी हमने देखा था कि जो Mathematics का सब्जेक्ट है वो रीजनिंग बेस्ड होता है, तो हमें रीजंस देने होते हैं। अब रीज़न देने के लिए आपके पास बहुत सारे दो ऑप-, दो पार्ट्स आएंगे, दो ऑप्शंस आएंगे, आपको उनमें चूज़ करना पड़ेगा। तो उसमें आपको डिसीजन लेना पड़ेगा कि आपको ये कैसे करना है। तो ये हेल्प करता है एक डिसीजन मेकिंग के अंदर, क्योंकि आपको देखना पड़ेगा कि ये आंसर ठीक है या नहीं है इस डिसीजन, तो उसमें आपको डिसीजन फॉर्म करना पड़ता है। तो आगे ही ऐसे ही जो डिसीजन मेकिंग यहाँ पे जब बच्चों के अंदर एबिलिटी आ जाती है डिसीजन लेने की, तो वो कैसे हेल्प करती है, फ्यूचर में हेल्प करती है, क्योंकि बहुत सारी प्रॉ-, प्रॉब्लम्स आती हैं लाइफ के अंदर, तो उसको कैसे डील करना है, उसके साथ उसको सॉल्यूशन कैसे निकालना है, तो वो डिसीजन मेकिंग के थ्रू लिया जाता है।
नेक्स्ट पॉइंट है एक्सपीरियंशियल लर्निंग। अब जब आप डिसीजन लेने में परफेक्ट हो जाएंगे धीरे धीरे, तो आप क्या करेंगे, एक एक्सपीरियंस डेवलप हो जाएगा आपके अंदर कि आपको कैसे ही इसको समझना है। और आप धीरे धीरे जब आपको एक्सपीरियंस होता रहेगा उस सब्जेक्ट से रिलेटेड, तो आप उसके अंदर मास्टर होते रहेंगे। तो Mathematics क्या है, एक ऐसा सब्जेक्ट है जो आपके अंदर सारी ही एबिलिटीज़ को डेवलप करता है, इंटेलेक्चुअल, आपके सोशल, मॉरल एंड आपके डिसीजन मेकिंग से रिलेटेड, आपके प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने से रिलेटेड, आपको मास्टर बनाता है हर एक सब्जेक्ट के अंदर। तो ये हमारा होता है, इसलिए इम्पॉर्टेंट है Mathematics स्कूल curriculum के अंदर। नेक्स्ट पॉइंट है लॉजिकल रीजनिंग। अब हमारा जो Mathematics है वो रीजनिंग बेस्ड है, हमें हर एक रीज़न देना पड़ता है कि ये हमने कैसे सॉल्व किया है, किस बेस पे किया है, तो उसका एक बेस होता है हर एक फॉर्मूले को डिराइव करने का, एक प्रिंसिपल को, एक थियोरम को। तो ये एक लॉजिकल रीजनिंग होती है, यहाँ पे हमें लॉजिक्स अप्लाई करने होते हैं तो हम जिससे कि उसको सॉल्व कर सकें बहुत ही ईजिली। तो उस लॉजिक्स का हर एक फॉर्मूलाज होते हैं जिसको हमें फॉलो करना होता है उन फॉर्मूलाज को। तो लॉजिकल रीजनिंग की जो एबिलिटी होती है वो भी डेवलप होती है किसके अंदर, स्टूडेंट्स के अंदर, जब वो Mathematics को लर्न करते हैं या सीखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट है इंक्रीजिंग नॉलेज बेस। अब ये क्या करता है, नॉलेज का जो बेस है उसको इंक्रीज़ करता है, डेवलप करता है, क्योंकि एक बच्चे का एक एजुकेशन को समझने का एक बेस होता है जिसको बच्चे समझते हैं और नॉलेज को बेहतर करते हैं, अंडरस्टैंडिंग को बिठाते हैं। तो ये हमारे नॉलेज बेस को इंक्रीज़ करता है Mathematics. नेक्स्ट पॉइंट है स्टेप बाय स्टेप अप्रोच है। अब Mathematics ऐसा सब्जेक्ट है कि आप एक टॉपिक को छोड़ के दूसरे टॉपिक पर नहीं जंप कर सकते हैं। अब आपको उस टॉपिक को समझने के लिए एक स्टेप बाय स्टेप चलना पड़ेगा। तो अगर आप इस स्टेप पे फेल हो गए हैं तो आप इस सब्जेक्ट इस स्टेप पर नहीं पहुंच सकते हैं। तो आपको हर एक स्टेप को पे जाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसको पार करना पड़ेगा। तो ये हमारा फर्स्ट स्टेप है, ये सेकंड स्टेप है। जब आपको एडिशन आ गई है देन आप दूसरे ही सब्जेक्ट पर या दूसरे टॉपिक पर पहुंचेंगे, जंप करेंगे, क्योंकि हमारा आप फर्स्ट से लेकर लास्ट लेवल तक नहीं पहुंच सकते हैं, जंप कर सकते हैं। तो Mathematics ऐसा सब्जेक्ट है जिसको आपको स्टेप बाय स्टेप चलना पड़ता है आपको लास्ट तक पहुंचने के लिए। नेक्स्ट देखते हैं हम place of mathematics in school curriculum. अब Mathematics की क्या जगह है स्कूल curriculum के अंदर। फर्स्ट है इंटरडिसिप्लिनरी अप्रोच। अब इसके अंदर क्या बोला गया है, many experts announce that mathematics is the mother of science. कि Mathematics क्या है, साइंस की मदर है। कैसे? क्योंकि साइंस के अंदर से आपके थ्योरम्स, आपकी थ्योरी, लॉज, प्रिंसिपल गिवन होते हैं, बट Mathematics क्या है उससे भी ऊपर है। उसके अंदर आपको नॉलेज इंक्रीज़ करता है आपकी, और क्या करता है, एक स्टेप बाय स्टेप आपको चलना पड़ता है, एक उसके अंदर लॉजिकल रीजनिंग आ जाती है, आपके इंटेलेक्चुअल कैपेबिलिटी को डेवलप करता है। तो ये एक्सपर्ट्स ने अनाउंस किया है कि जो हमारी Mathematics है वो साइंस की मदर है, उससे भी ऊपर सब्जेक्ट है। One can notice that subject of Mathematics can deal with other science and areas of study as well. जैसे हम देख, एक काफ़ी जनों ने नोटिस किया है कि जो Mathematics का सब्जेक्ट है वो दूसरे सब्जेक्ट जैसे कि हम साइंस से वो काफ़ी डील करता है और उसके मतलब जो भी एरियाज़ होते हैं स्टडी को उसमें भी हेल्प करता है। जैसे आप देखते हैं कि साइंस के अंदर आपके फिज़िक्स के अंदर काफ़ी ही क्वेश्चंस आते हैं जिसको आपको कुछ फॉर्मूलाज लगा के एक कैलकुलेशन करनी पड़ती है और उसका आंसर निकालना पड़ता है, तो उस सब्जेक्ट के अंदर भी आपके Mathematics यूज़ आती है। For geometry, engineering, architecture, management and so on. तो ये सारे क्या हैं, टॉपिक्स हैं, ये सारे क्या हैं, फील्ड्स हैं जिसके अंदर की Mathematics यूज़ आती है और एक साइंस भी यूज़ होती है इन प्रोफेशंस को चूज़ करने के लिए। तो साइंस और Mathematics का कॉम्बिनेशन यहाँ पर चलता है। Hence having deep knowledge of Mathematics, अगर बच्चों के पास एक डीप नॉलेज है Mathematics की तो ये बिग प्लस पॉइंट होता है उनके लिए, क्योंकि ये काफ़ी एक्सपर्ट होना Mathematics के अंदर और साइंस के साथ साथ तो एक बड़ी अचीवमेंट है ये अपने आप में ही। नेक्स्ट देखते हैं हम कोठारी कमीशन रिकमेंडेशन। अब कोठारी कमीशन जब सेटअप हुआ था तो उन्होंने क्या रिकमेंडेशन की थी अपनी कमेटी के अंदर, तो both Kothari commission and national policy of education, ये दोनों ही टॉपिक हमने लेटर वीडियोस के अंदर कवर करे हुए हैं, तो जिन्होंने भी नहीं देखी है वो देख सकता है। तो कोठारी कमीशन और नेशनल पॉलिसी ऑफ एजुकेशन ने ही, दोनों ने ही एक साथ बैठकर उन्होंने स्ट्रेस किया था क्या कि the crucial need of Mathematics in school education. अब एक बहुत ही क्रूशियल नीड है Mathematics की स्कूल एजुकेशन के अंदर, क्योंकि जो हमारी Mathematics का सब्जेक्ट है वो हर एक फील्ड के अंदर बहुत ही यूज़फुल आता है। नेक्स्ट है it is mention in the pattern adopted as, जैसे कि आप एक पैटर्न को अडॉप्ट किया था ten plus two plus three. अब यहाँ पे ten plus two plus three का मीनिंग क्या है, टेंथ स्टैंडर्ड, फिर प्लस टू हो जाएगा तो आप ट्वेल्थ में आ गए हैं, देन प्लस थ्री हो जाएगा, ये हो जाएगा ग्रेजुएशन लेवल जो आपकी अंडर ग्रेजुएशन होती है जिसे हम बोलते हैं यूजी। तो ये टेंथ हमारी टेंथ क्लास हो गई है, टू मीन्स ट्वेल्थ क्लास हो गई है and three is under graduation course आपका। तो इसके अंदर जहाँ पर सब्जेक्ट है Mathematics का वो प्रिस्क्राइब किया गया है कंपलसरी। तो आप कोई भी फील्ड लेंगे Mathematics आपको वहाँ पे मिलेगी मिलेगी, क्योंकि Mathematics क्या है एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है और ये Mathematics का आपको हमने भी देखा कि उसकी क्या इंपॉर्टेंस है, क्यों हमें पढ़नी चाहिए Mathematics. तो कोठारी कमीशन ने यही मेंशन किया था, जो भी उन्होंने ये पैटर्न अडॉप्ट किया था ten plus two plus three का, तो उसके अंदर जो Mathematics का सब्जेक्ट है वो कंपलसरी है, आपको लेना ही लेना पड़ेगा, उसके अंदर कोई ऑप्शंस आपको नहीं मिल सकते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं यूटिलाइजेशन वैल्यू। यूटिलाइजेशन वैल्यू क्या है यहाँ पर? As compare to any other subject, mathemat-, Mathematics has the highest utilization value for the learners perspective. अब आप देखते हैं अगर आप Mathematics को किसी और सब्जेक्ट से कंपेयर करेंगे, जैसे सपोज आप करते हैं सोशल स्टडीज़ से, अब सो-, सोशल स्टडीज़ का कोई भी आगे रिलेवेंट पॉइंट नहीं है, क्योंकि हम हिस्ट्री पढ़ते हैं कि पहले क्या हुआ था, हमारे आज के प्रेजेंट से उसका कोई लिंक नहीं है, तो हम उसको सिर्फ ऐसा एक थ्योरी समझते हैं। बट Mathematics क्या है, जिसका पहले भी बहुत इंपॉर्टेंट रोल था और आज भी उतना ही इंपॉर्टेंट रोल है। सबसे यूटिलाइजेशन, हाईएस्ट यूटिलाइजेशन वैल्यू है किसकी, Mathematics के लर्नर्स के पर्सपेक्टिव से। तो इसलिए ही Mathematics के सब्जेक्ट को कंपलसरी किया गया है एजुकेशन के अंदर। नेक्स्ट पॉइंट है the number system, equations, discount, algebra, mensuration, fraction, logarithm, fractions are essential and can be relevant in the field of businesses. अब आप देख सकते हैं बहुत ही सारे टॉपिक्स हैं, percentage, profit and loss, mensuration, तो ये सारे ही इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो कि मैथ के अंदर कवर होते हैं, Mathematics के सब्जेक्ट के अंदर, और इनकी एक यूटिलाइजेशन वैल्यू होती है जिसको हम यूटिलाइज बच्चे जो लर्नर्स जो हैं वो कर लेते हैं हर एक फील्ड के अंदर। अगर वो आगे भी स्टडीज़ अपने गु-, आगे परस्यू भी नहीं कर रहे हैं तो क्या है, वो उनका जो बिजनेस वो करेंगे उसके अंदर Mathematics को वो बहुत ही अच्छे से यूटिलाइज कर पाएंगे। नेक्स्ट देखते हैं डेवलप वेरियस वैल्यूज़। अब जो Mathematics है वो क्या करता है, वेरियस वैल्यूज़ को डेवलप करता है। जैसे हमने अभी ऊपर डिस्कस किया था, जो Mathematics है वो हेल्प करता है अटेन करने में और डेवलप करने में क्या, logical reasoning, cultural values, moral values among the children. तो ये क्या है कि सारी ही वैल्यूज़ को अटेन करता है, डेवलप करता है किसके अंदर, लर्नर के अंदर, बच्चों के अंदर। नेक्स्ट है if Mathematics is not given an important place, अगर Mathematics को इम्पॉर्टेंट प्लेस नहीं दी जा सकती in the curriculum, then students would not get an opportunity for mental exercise. क्योंकि हमारी जो एक curriculum के अंदर, क्योंकि Mathematics को एक इम्पॉर्टेंट वैल्यू गिवन है, वैल्यू दी गई है, अगर उसके अंदर curriculum के अंदर Mathematics को एक वैल्यू इम्पॉर्टेंट नहीं दी जा सकती तो जो बच्चों को अपॉर्चुनिटी नहीं मिलेगी एक मेंटल एक्सरसाइज करने की, और उस जो इंटेलेक्चुअल एबिलिटी है वो वहाँ पे कहीं ना कहीं लैक कर जाएगी, एब्सेंट हो जाएगी। Therefore intellectual development might be affected, और वहाँ पर ये जो इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट है वो बहुत ज़्यादा इफेक्ट करेगी। तो एक मेंटल एक्सरसाइज करने के लिए, मेंटल एबिलिटी को डेवलप करने के लिए Mathematics को इम्पॉर्टेंट रोल देना बहुत ही कंपलसरी है एजुकेशन के अंदर और curriculum के अंदर भी।
नेक्स्ट देखते हैं हम reasons for keeping mathematics in school curriculum. अब कि क्या रीजंस हैं कि क्यों रखा गया है स्कूल curriculum के अंदर Mathematics को। फर्स्ट है स्किल डेवलपमेंट। ये क्या करता है, एक स्किल्स को डेवलप करता है। अभी हमने ऊपर पढ़ा था कि बहुत सारी वैल्यूज़ भी डेवलप कराता है, तो वैसे ही सेम स्किल डेवलपमेंट भी होती है किसके अंदर, Mathematics के अंदर। तो एक रीज़न बना देता है एक बना स्किल को डेवलप कराने का। नेक्स्ट है करियर बिल्डर। अब एक करियर को भी आप जैसे बोलते हैं कि एक Mathematics और अगर साइंस एक आपके साथ कॉम्बिनेशन है तो आपका करियर उतना ही अच्छा बनता है। आगे किसी भी प्रोफेशन के अंदर जाके इंजीनियर बन सकते हैं आप, आर्किटेक्चर बन सकते हैं आप, डॉक्टर बन सकते हैं। तो हर एक फील्ड के अंदर आप बहुत ही अच्छा करियर ऑप्शन आपको मिल जाता है। कंप्यूटेशन, कंप्यूटेशन आता है हमारा कि इसके अंदर अब बहुत सारी एबिलिटीज़ आ जाती हैं, हर एक चीज़ को कंप्यूट करना हर एक फील्ड के अंदर, तो उसके अंदर भी Mathematics क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। बैंकिंग एक्टिविटीज़, क्योंकि बैंक के अंदर सारा ही जो कैलकुलेशन होती है वो आपके मनी से रिलेटेड होती है, तो उसके अंदर भी कैसे डील करना है उसके अंदर Mathematics की आपको नॉलेज होनी चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं हम डेवलप लॉजिकल थिंकिंग। सबसे इंपॉर्टेंट है ये क्या करता है, मेंटल एक्सरसाइज को डेवलप करता है, इंटेलेक्चुअल एबिलिटी को डेवलप करता है। तो ये क्या करता है, डेवलप करता है लॉजिकल थिंकिंग किसके अंदर, लर्नर के अंदर। The basis of all science, ये क्या है, मदर है। Mathematics सब्जेक्ट क्या है, मदर है सारे ही सब्जेक्ट का एंड साइंस का भी। तो अगर आपको ये टॉपिक अच्छा लगा हो, इन्फॉर्मेटिव लगा हो कि Mathematics की क्या प्लेस है curriculum के अंदर, वो क्यों इम्पोर्टेंट है और रीजंस क्या हैं इसको रखने के लिए curriculum के अंदर, तो ये हमने आज टॉपिक कवर किया है। अगर आपको ये टॉपिक पूरा अच्छे से क्लियर हुआ हो और अगर आपने देखा है पूरा टॉपिक एंड तक, तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। चैनल के साथ जुड़े रहिए, लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। आपको ऐसे ही ऑनलाइन बैच के अंदर आपको फुल पेडागॉजी मिलती रहेगी सब्जेक्ट की। अगर आपको पसंद आया हो तो चैनल के साथ जुड़े रहिए।